खुद की परवाह किए बिना ये दिन रात अन्न उपजाते हैं। धरती माँ के ये पुत्र हैं जिनके कारण हम मुस्कुराते हैं। नमस्कार, fasal salah के शो समन्वित कृषि उन्नत कृषि में आपका स्वागत है। हम भी fasal salah में कुछ ऐसा ही मानते हैं कि हमारे जो अन्नदाता हैं वो हमेशा खुश रहे, इसीलिए उनकी फसल से जुड़ी या कोई भी समस्या हो उसके लिए हम हमेशा तैयार हैं उनकी मदद करने के लिए। इसीलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि मधुमक्खी पालन जब हम करना शुरू करते हैं तो हमें किन बातों का खास खास ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि फसल होती हैं उनमें भी बीमारियां आ जाती हैं, उसी प्रकार हमारी मधुमक्खियां होती हैं उनमें भी कुछ अलग तरह की बीमारियां आ जाती हैं। इसीलिए वो बीमारियां ना हो हमें किन बातों का खास ध्यान रखना चाहिए, इसीलिए आज मैं आपको बताऊंगी कि मधुमक्खी पालन किस तरीके से, किस सही तरीके से करें ताकि उसमें बीमारियां ना आए। उनमें सबसे पहला ये है कि साफ़ जगह हो, सही जगह हो। दूसरे नंबर पे ये आएगा मेरे किसान भाइयों कि वो साफ़ तो हो ही, साथ ही साथ अगर उनके व्यवहार में कोई बदलाव आपको दिखे तो, या फिर कुछ आ, कुछ लार्वा या कुछ एग्स या जो अंडे होते हैं वो मर जाते हैं या ब्राउन होने लगते हैं, भूरे रंग के दिखने लगते हैं अगर आपको, तो आप शीघ्र ही किसी विशेषज्ञ से मिलें या किसी विशेषज्ञ को बताएं कि ये दिक्कतें आ रही हैं, ताकि आपको जल्दी से जल्द उस चीज़ का इलाज मिल सके। क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है कि ऐसे जब डिजीज़ या ऐसी कोई बीमारियां आ जाती हैं तो पूरी जो हमारी जिसमें हमने मधुमक्खियों को रखा है वो बर्बाद हो जाती हैं। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि हम उनके समय समय पे निगरानी करते रहें, सही सही तरीके से उनको हम देखते रहें, कोई तो इस वजह से कोई प्रॉब्लम नहीं आती। सबसे बड़ी समस्या आती है बी स्वार्मिंग की, मधुमक्खी की स्वार्मिंग। स्वार्मिंग में क्या होता है कि जो मधुमक्खियाँ होती हैं वो भीड़ झुंड बना के धीरे धीरे करके जो हम जिसमें हमने मधुमक्खियों को रखा है वो खाली करके जाने लगती हैं। इस स्थिति से बचने के लिए हमें यह करना है कि समय पर निगरानी करते रहना है, देखते रहना है कि कहीं क्वीन सेल की फॉर्मेशन तो नहीं हो रही है। क्वीन सेल जो होता है वो सबसे नीचे में एक छोटा सा गोला गोल आकार का आपको दिखने लगेगा। वो अगर वो धीरे धीरे बनना अगर आप जिसमें आपने मधुमक्खी को रखा है अगर दिखने लग जाए, इसका मतलब यह है कि जल्द ही आपकी मधुमक्खियाँ हो सकता है कि वो पूरा खाली करके जिसमें आपने मधुमक्खी को रखा है वो चली जाएं। इस चीज़ के ध्यान रखें, उसमें कम मधुमक्खियाँ दिखने लगेंगी, हो सकता है कि जो उसमें जिसमें हमने एग या लार्वा को रखा है वो मरने लगेंगी। बहुत सी ऐसी चीज़ें, वह उनके जो व्यवहार है वो पूरा बदलाव आने लगेगा। इसका कारण क्या होता है कि कभी इसका मेन कारण यही होता है कि जो जिसमें हमने मधुमक्खी को रखा है उसमें भीड़ ज़्यादा होने लगती है, या तो ये होता है या तो ये हो सकता है कि उसमें सही से आवा हवा का आवागमन जो है वो ठीक से नहीं है, मतलब प्रॉपर वेंटिलेशन जो होना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है, इस कारणवश वो ज़्यादातर खाली करके जाने लगती हैं। तो आप इन बातों का ज़रूर खास ध्यान रखें। मई और जून के महीने में ज़्यादातर ये होता है। सही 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 समय पे निगरानी करें, ज़रूर एक बार जाके देखते रहें कि उनके व्यवहार को नोटिस करें कि उसमें कोई बदलाव तो नहीं आ रहा है, क्योंकि या तो वो किसी डिज़ीज़ के वजह से या किसी बीमारी के वजह से होता है या फिर वो स्वार्मिंग करने की स्थिति में है। तो इस चीज़ पे ध्यान रखना, निगरानी रखना बहुत ज़रूरी है। पिछले एक वीडियो में हमारे कुछ लोग, कुछ kisan भाइयों ने हमसे पूछा था कि हम उनको सरकारी स्कीम के बारे में ठीक से बताएं, तो जिसमें से प्रधानमंत्री के रोज़गार योजना के तहत जो हम लोगों को लोन्स भी मिलते हैं और ट्रेनिंग्स भी मिलते हैं। खादी विलेज कमीशन इंडस्ट्रीज़ जो है वो हमें पच्चीस से दस लाख तक का लोन देती है। काफ़ी सारी ऐसी प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां हैं जो कि आपको मधुमक्खी पालन शुरू करने के लिए भी लोन देती हैं। तो आज fasal salah के मधुमक्खी पालन समन्वित कृषि उन्नत कृषि में इतना ही। अगली बार मैं अगले हफ्ते आपसे फिर मिलूंगी और आपको बताऊंगी कि मशरूम की खेती किस प्रकार की जा सकती है और उसके लिए क्या सही तरीका है और सरकार हमारे लिए किस तरह सहायक है। तब तक के लिए आप हमारे fasal salah ऐप को ज़रूर डाउनलोड कीजिए और जुड़ जाइए हमारे fasal salah परिवार से। धन्यवाद।